मदनी ने कहा, सनातन धर्मसे विरोध नहीं, आपको भी इस्लाम से शिकायत न हो। अल्पसंख्यकों के खिलाफ हिंसा रोकने के लिए अलग कानून की मांग। पीटीआई, नई दिल्ली। ट्रेंडिंग न्यूज़। क्या सरकार के करीब आ सकते हैं मुस्लिम? बीजेपी सरकार और मुस्लिम समुदाय के बीच घट रही दूरी जानने के लिए पूरा एनालिसिस सुने या पढ़ नवभारत गोल्ड डॉट कॉम पर ट्रेडिंग न्यूज में सुबह 9 बजे से। इसके साथ दिन की सबसे जरूरी और प्रमुख खबरें सुनना या पढ़ना न भूलें डेली न्यूज़कास्ट में नवभारत गोल्ड डॉट कॉम पर। नवभारत गोल्ड पर ट्रेंडिंग न्यूज में सुनिए इन सवालों का जवाब। लॉगिन करिए लिए एक अलग कानून बनाया जाए। जंग लड़ी थी। जमीयत ने मांग की है कि अल्पसंख्यकों के खिलाफ हिंसा भड़काने वालों को विशेष रूप से दंडित करने के जमीयत उलमा-ए-हिंद के प्रमुख मौलाना महमूद मदनी ने शनिवार को कहा कि यह कहना गलत है कि इस्लाम बाहर से आया है। दिल्ली के रामलीला मैदान में जमीयत उलमा-ए-हिंद महमूद मदनी गुट के वार्षिक आम सत्र में मदनी ने कहा कि यह भूमि मुसलमानों की पहली मातृभूमि है। उन्होंने कहा, ये कहना और विश्वास करना कि इस्लाम बाहर से आया है गलत है और ऐतिहासिक रूप से निराधार है। इस्लाम इस देश का एक धर्म है और सबसे पुराना है। ये हमारा देश है। ये देश जितना प्रधानमंत्री नरेंद्र मौलाना महमूद मदनी, लेकिन हमारी इस बात को गलत ढंग से पेश किया जाता है। मदनी ने दावा किया कि पिछले कुछ वर्षों में अल्पसंख्यकों के खिलाफ हिंसा की घटनाएं बढ़ हैं। सरकार को जिस तरह कार्रवाई करनी चाहिए थी है, उतना ही यह महमूद का भी है। न इस्लाम पर एक बड़ा तबका लगातार हमला कर रहा है। धार्मिक, नैतिक और ही वे महमूद से एक इंच आगे हैं। हमारा सामाजिक शिक्षाओं की आलोचना की जा सनातन धर्म के साथ कोई विरोध नहीं है रही है, जबकि मत से गरीब मुसलमानों, मदरसों के छात्रों, उलेमाओं ने आज़ादी की नहीं की। उन्होंने कहा, मदरसों और को मुफ्त शिक्षा पाने का अवसर देते हैं। मोदी और आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत का तो महमूद उनसे एक इंच आगे हैं और न इसी तरह आपको भी इस्लाम से आपत्ति नहीं होनी चाहिए। यह मुल्क हमारा है।